Assalamualaikum students, how are you all? I hope you will be fine. Stay home, stay safe. Open your English workbook, page number 37. First of all, mention the date and date. Write vowels. आज हमने क्या write करना है? vowels. vowels क्या होते हैं? A, E, I, O, U. हमने इनको क्लास में भी रिट किया हुए है वर इंग्लिश की रिडिंग बूप में, vowels को. आज हम इनको write करना सीखेंगे. किस तरह से हमने write करना है? ओके? जो हमारा letter लिखावा है, A, उसके नीचे ही हमने A को write करना है. A, E, I, I, O, U A, E, I, O, U. कितने letters हैं ये? फाइव letters हैं. vowels कितने होते हैं? How many vowels? फाइव. A, E, I, O, U. दुबारा से हम ऐसे ही write करेंगे. A, E, I, O, U. आपने ऐसे ही ये सब complete कर लेनी हैं. नीचे तक lines. ओके? और इनको अच्छे से याद भी करना है. A, E, I, O, U. ओके स्टूडेंट अब हम ऐसे ही complete कर लेंगे इन लाइन्स को. जितना भी हम डेली बेसिस पे काम करते हैं आपने इनको प्रैक्टिस भी डेली बेसिस पे करनी हैं. कलर दा वावल्स का क्या मतलब है? कि जो वावल्स हैं हमने उसमें कलर्स करने हैं. क्या करना है उसमें हमने कलर्स करने हैं? ए, ए, आई, ओ, यू, अब ए कहाँ पे हमने वो डूढ़ना है? ए, ए में कलर कर देना है हमने. आपको जो कलर पसंदो आप कर सकते हो, येलो कर लो, औरेंज कर लो, पिंग कर लो, ग्रीन कर लो, जो भी आपको पसंद है. सब में चाहे सेम कर लें, या डिफरेंट कर लें, लेकिन कलर आपके प्रॉपर होने चाहिए, ओके? सिर्फ हमने वोवल्स में करने हैं. वोवल्स कौन से हैं? ए, ए, आई, ओ, यू, ए, अब है ए. ऐसे ही हम जितने वोवल्स हैं उसमें कलर्स कर लेते हैं. Okay, students, हमने ए, ए, आई, ओ, यू, वोवल्स जो थे हमने उसमें कलर्स कर लियां. आपने भी इसी तरह डिफरेंट कलर करने हैं या सिंगल कलर करना है, वो आपकी च्वाइस है. ठीक है? नीट कलीन आपने काम करना है, अपना बहुत ख्याल रखिए, मिलेंगे नेक्स वीडियो में, अलाँ आफेज.